वो कहते हैं ना, जिन्हें सपने देखना अच्छा लगता है उन्हें रात छोटी अच्छी लगती है, और जिन्हें सपने पूरे करना अच्छा लगता है उन्हें दिन छोटे लगते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी रहेगी एक अरस्तु, जैसे आपने नाम सुना होगा, गुरु का नाम अरस्तु था और जो शिष्य था ना उसका नाम सिकंदर था। एक समय की बात है दोस्तों कि सिकंदर और अरस्तु है ना एक नदी के किनारे खड़े हो जाते हैं और उस नदी की गहराई का किसी को पता नहीं था। और सिकंदर पहली बार जीवन में अपने गुरु से लड़ाई करता है और बोलता है, गुरुजी इस नदी को ना पहले पार मैं करूंगा। और अरस्तु कहता है, बेटा इस नदी को पार पहले मैं करूंगा। और इससे पहले अरस्तु कुछ बोलते, सिकंदर ने नदी में छलांग लगा दी और सिकंदर आगे आगे नदी क्रॉस करता है और अरस्तु पीछे पीछे नदी क्रॉस करता है। और जब वो दोनों किनारे पर पहुंचे ना, तो अरस्तु ने ना सिकंदर को ना कहा कि मुझे शर्म आती है, मैंने तेरे जैसा शिष्य पैदा किया जिसने आज मेरी बात नहीं मानी। तो सिकंदर अरस्तु के पैरों में गिर जाता है और कहता है, गुरुजी इस नदी की गहराई का ना ना तो आपको पता था और ना मेरे को पता था, तो गहराई ज्यादा होती तो इसमें डूबने के भी चांस ज्यादा थे। अगर सिकंदर डूब जाता ना तो दुनिया को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अरस्तु है ना, जो गुरु है वो एक नया सिकंदर पैदा कर देता। अगर अरस्तु डूब जाता ना तो इस दुनिया में सिकंदर पैदा होने बंद हो जाते। तो अरस्तु की आंखों में आंसू आ जाते हैं। तो पुराने टाइम में बच्चों ऐसे गुरु होते थे और ऐसे शिष्य होते थे। और आजकल के शिष्य है ना, अगर नदी की बात हो तो पहले गुरु को ही बोलते हैं, गुरु जी आप ही छलांग लगा दो। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें हर एक परिस्थिति में ना गुरु का सम्मान करना चाहिए और गुरु का दर्जा ना तो भगवान से बढ़कर होता है। इस जहां में ना आपकी तरक्की से केवल दो ही लोग खुश होंगे, एक तो आपका गुरु और एक आपके माँ-बाप जिन्होंने आपको जन्म दिया है। कहानी अच्छी लगे तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।